कहीं किसी पार्टी में जाना हो या कोई महत्वपूर्ण इवेंट हो या कहीं घूमने जाना हो, लड़कियों को इस बात की बड़ी चिंता रहती है कि कहीं उनका मासिक धर्म हो जाने से उनके उत्सव के रंग में भंग न पड़ जाए। इस चिंता में अक्सर कई कार्यक्रम भी रद्द हो जाते हैं, क्योंकि इसके निर्धारित समय के बाद भी यह अप्रत्याशित ही रहता है। महिलाएँ अक्सर सोचती हैं कि यदि अपने अनुसार इनका समय बदला जा सके तो कितना लाभदायक होगा। आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताएँगे जिनसे आप अपने मासिक धर्म को जल्दी कर सकते हैं। इससे पहले आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर कर दीजिए और बेल आइकॉन बटन को दबा दीजिए ताकि आपको मेरा वीडियो सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, पहला उपाय है गाजर। गाजर में बीटा कैरोटीन पाया जाता है जो आपकी पेट की मांसपेशियों को आराम देता है। यह आपके गर्भाशय के रक्त वाहिकाओं को फैलाने में भी मदद करता है, जिससे आपको मासिक धर्म जल्दी प्राप्त करने में मदद मिल जाती है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल ऐसे करना है कि आप उबली हुई गाजर खा लें दिन में एक या दो बार, या फिर गाजर का रस पी लें। गाजर का रस बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। पपीता पपीता आपके गर्भाशय की मांसपेशियों में संकुचन पैदा कर देता है। यह मुख्य रूप से उनमें कैरोटीन की मौजूदगी के कारण होता है, जो एस्ट्रोजन हार्मोन को प्रोत्साहित करने के लिए जाना जाता है, जो मासिक धर्म का कारण बनता है। मासिक धर्म के लिए पपीते को खाने के लिए निश्चित तिथि से एक से दो हफ्ते पहले इसको खाना प्रारंभ कर दें। आप इसे काट कर भी खा सकते हैं और इसका जूस निकाल कर भी पी सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे। अनानास अनानास आपके शरीर में गर्मी उत्पन्न करता है, खासकर आपके पेल्विक क्षेत्र में। इससे गर्भाशय के संकुचन के परिणाम स्वरूप बहाव होता है। इस प्रकार आपका मासिक धर्म सामान्य से पहले हो जाता है। इसके लिए आपको ये करना है कि सामान्य तिथि से कुछ दिन पहले आप अनानास खाना शुरू कर दें। आप अनानास का उपयोग दोपहर में कर सकते हैं। अनानास का जूस पीना भी बहुत फ़ायदेमंद रहता है। अगला है अनार। अनार एस्ट्रोजेनिक गतिविधि दर्शाती है, जो आपके मासिक धर्म चक्र की अनियमितता करने में मदद करता है। वे गर्भाशय में रक्त के प्रभाव को भी बेहतर करता है। इस प्रकार आपके मासिक धर्म को तेजी से प्राप्त करने में मदद मिलती है। आप अनार को दो से तीन बार दिन में खा सकते हैं। अनार का जूस भी आप ले सकते हैं और अनार को खाने का कोई टाइम नहीं है, आप कभी भी अनार का उपयोग कर सकते हैं। हल्दी हल्दी गर्भाशय में गर्मी बढ़ा देती है। यह गर्भाशय में रक्त के प्रभाव को प्रोत्साहित करने में मदद करती है, जिससे आपका मासिक धर्म जल्दी आ जाता है। इसके लिए आपको पानी में हल्दी डालकर अच्छे से मिलानी है और इस मिश्रण को दिन में एक से दो बार मासिक धर्म शुरू होने से लगभग दस दिन पहले शुरू करना है। दोस्तों, हल्दी अन्य रोगों से भी लड़ने में आपकी मदद करती है क्योंकि ये एक एंटीबायोटिक होती है। कॉफ़ी कॉफ़ी में कैफीन होता है, एस्ट्रोजन उत्तेजक गुण होते हैं। एस्ट्रोजन आपके मासिक धर्म चक्र को विनियमित करने में मदद करता है और इस तरह इसके उत्पादन में वृद्धि से आपका मासिक धर्म जल्दी आ जाता है। इसे कैसे इस्तेमाल करना है? आपके मासिक धर्म की सामान्य तारीख से एक हफ्ते पहले अधिक कॉफ़ी का सेवन करें। मासिक धर्म हो जाने के बाद कॉफ़ी का सेवन कम कर दें क्योंकि अधिक कॉफ़ी भी आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है। अदरक अदरक से आपके शरीर में गर्मी बढ़ जाती है, जिससे आपका मासिक धर्म जल्दी आ जाता है। इसके अलावा ये मासिक धर्म के दौरान होने वाले आपके दर्द को भी कम कर देता है। इसके लिए अदरक का ताज़ा जूस निकालिए, उसमें थोड़ा सा जह, शहद डालिए और मासिक धर्म तारीख से एक हफ्ते पहले उसे रोज़ाना पीना शुरू कर दीजिए। अदरक ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना है क्योंकि अदरक बहुत ज़्यादा गर्म होता है, या आपको हार्म भी कर सकता है। गुड़ गुड़ अत्यधिक पौष्टिक होता है और इसमें शरीर को गर्मी प्रदान करने के गुण होते हैं। ये मासिक धर्म को जल्दी करने के साथ गर्भधारण को भी रोकता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए एक चम्मच गुड़ गुड़ रोज लें या फिर इसे पानी के साथ मिलाकर दिन में दो बार पी लें। इसे आप सामान्य तारीख से एक से दो हफ्ते पहले शुरू कर सकते हैं। आप गुड़ को किसी भी रूप में ले सकते हैं। इसके बाद आती है तिल। तिल में ऐसे चमत्कारी गुण होते हैं जिससे आपको मासिक धर्म जल्दी आ जाता है। इसके इस्तेमाल के लिए आपको सामान्य तारीख से लगभग पंद्रह दिन पहले से दिन में दो बार शहद के साथ एक चम्मच तिल लेना है। मेरा अगला है सौंफ। सौंफ मासिक धर्म के प्रभाव को बढ़ाता है और मासिक धर्म जल्दी लाने में बहुत मदद करता है। इसको इस्तेमाल कैसे करना है? सौंफ और पानी को एक साथ पैन में डाल लें, इसे पाँच मिनट तक उबाल लें, इसे छान लें और ठंडा होने दें। इसे दिन भर नियमित अंतराल पर पिएं।